चैनल और कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज जो मैंने लुक क्रिएट किया है वो करवाचौथ मेकअप लुक है। आई होप आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आए। अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हो तो आप लोगों को रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, तो प्लीज़ उसको प्रेस कर दीजिएगा और साइड में आप लोगों को एक बेल आइकन दिखेगा तो उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियोस की आने वाली नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो।
सबसे पहले मैं अपने फेस पे गुड वाइब्स का सीरम अप्लाई कर रही हूँ। ये मेरे फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर देगा और जो भी मेरी पिगमेंटेशन है उसको हाइड करने में मेरी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, इसलिए ये मुझे सीरम काफ़ी ज़्यादा पसंद है। और आप लोग जान ही रहे हो कि इस टाइम विंटर आ गए हैं तो हमें अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना होता है, इसलिए मैंने ये निविया की क्रीम से अपने फेस को मॉइस्चराइज़ कर लिया है। और उसके बाद हम लगा रहे हैं प्राइमर। प्राइमर लगाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि वो हमारे ओपन पोर्स को हाइड करता है और हमारे मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाता है, इसलिए प्राइमर ज़रूर लगाना चाहिए। अब बारी आती है अपने डार्क सर्कल और डार्क एरिया को हाइड करने की, तो उसके लिए मैंने ये एलेगल प्रो का कंसीलर लिया है। इससे मैं अपना जो भी डार्क एरिया और डार्क सर्कल है उन्हें हाइड कर लूँगी। अगर आपके डार्क सर्कल या डार्क एरिया नहीं है तो आप लोग ये स्किप कर सकते हो। उसके बाद मैं अपने आईब्रोज़ को शेप देने के लिए, ये मेरा एक मस्कारा तो सूख गया था तो मैंने उसके ब्रश को इस तरीके से यूज़ कर लिया है, उससे मैं अच्छे से शेप दूँगी। और उसके बाद मैं ये म्यूज़िक फ्लावर का जेल ब्राउन कलर का आईलाइनर ले रही हूँ, इससे मैं अपनी आईब्रोज़ को कर लूँगी फिल। मैं अपनी आईब्रोज़ में ज़्यादा एक्स्ट्रा शेप नहीं देती हूँ क्योंकि मेरी जो आईब्रोज़ है काफ़ी ज़्यादा थिक है और उनमें अगर मैं ज़्यादा एक्स्ट्रा शेप देने की कोशिश करूँगी तो वो काफ़ी मोटी हो जाएंगी और अच्छी नहीं लगेंगी। और इसको फिल करने के बाद जिससे कि मेरी आईब्रोज़ काफ़ी ज़्यादा साफ़ लगें, और इसलिए मैंने ये कंसीलर लिया है मैक का, और इससे जो भी मेरा मतलब एक्स्ट्रा प्रोडक्ट लग गया होगा वो भी हट जाएगा और मेरी आईब्रोज़ काफ़ी ज़्यादा शार्प दिखेंगी। और ये मैं ब्लेंडिंग ब्रश ले रही हूँ, इससे मैं अपने कंसीलर को कर लूँगी अच्छे से ब्लेंड। अब आप लोग देख ही सकते हो कि मेरी आईब्रोज़ कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। और अब मैं अपने पूरे फेस को फाउंडेशन लगाऊंगी जिससे कि मुझे अच्छा कवरेज मिल जाए। और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा फाउंडेशन है फिटमी का, और इससे अच्छी खासी कवरेज मिल जाती है। Medium to low, low to medium coverage के लिए काफ़ी अच्छा है। और अगर आप लोगों को हाई कवरेज चाहिए तो आप लोग इसकी एक लेयर और लगा लें, काफ़ी अच्छा कवरेज इससे आपको मिलेगा।
और उसके बाद मैं अपने जो भी हाईलाइटिंग एरिया है उसे अच्छे से हाईलाइट करने के लिए ये मैक का कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। इसे आप लोग ट्रायंगल शेप में लगा के अच्छे से इसको ब्लेंड करें। इंपॉर्टेंट ये नहीं होता कि आपके पास कौन से प्रोडक्ट हैं, काफ़ी महंगे प्रोडक्ट हैं कि नहीं। इंपॉर्टेंट ये है कि आप लोग मेकअप करते कैसे हैं। मेन आपको अपने कैसे मतलब जो भी आपके प्रोडक्ट हैं उनको यूज़ करना है और सबसे ज़्यादा आपको कैसे ब्लेंड करना है अपने मेकअप को। ब्लेंडिंग पे आप लोग जितना ध्यान देंगे उतना अच्छा आपका मेकअप होगा, इसलिए ब्लेंडिंग प्रॉपर करें और अच्छे से करें। और उसके बाद अब मैं अपने पूरे मेकअप को सेट कर रही हूँ अपने सफ़ायर के लूज़ पाउडर के, सॉरी लूज़ पाउडर से मैंने अपना मेकअप सेट कर लिया। और ये मेरा कॉन्टूर ब्रश है, मैंने अपनी शिवाना ब्यूटी की पैलेट लिया, उससे मैंने ये ब्राउन कलर पिक किया और इससे मैं अपने फेस को अच्छे से कर लूँगी कॉन्टूर। मुझे क्रीम कॉन्टूर से ज़्यादा अच्छा ये पाउडर कॉन्टूर लगता है, इससे ना हमारा फेस काफ़ी ज़्यादा शार्प दिखता है और एक ना शेप आ जाता है हमारे फेस में। जो अगर काफ़ी जब मतलब हमारे जो चीक्स हैं चबी हैं, हमारी नोज़ काफ़ी मोटी है, तो हम लोगों को अपना फेस ज़रूर कॉन्टूर करना चाहिए। तो आप लोग देख ही सकते हैं कि मैंने अपने चीक्स को कॉन्टूर कर लिया, अब मैं अपनी नोज़ को कॉन्टूर कर रही हूँ। इतना अच्छा ये ब्लेंड सॉरी ब्रश है, इससे इतनी अच्छे से ये ब्लेंड हो गया था। तो आप लोग देख ही सकते हैं मेरा फेस कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और एक शेप समझ में आ रहा है फेस में। अब पूरा मेकअप मैं सेट करने के लिए हुडा ब्यूटी का ये सेटिंग स्प्रे ले रही हूँ, इससे मैं अपना पूरा मेकअप सेट कर लूँगी। और मैंने ये आइज़ के नीचे थोड़ा लूज़ पाउडर लगा लिया है क्योंकि मैं अब लगा रही हूँ आई शेडो। और अगर आप लोग ये पाउडर लगा लेते तो जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट हमारे फेस पे गिरता है वो अच्छे से साफ़ हो जाता है, इसलिए।
ये जेम्स चार्ल्स के आई शेडो पैलेट है, इससे मैंने रेड कलर पिक किया है और इसे मैं अच्छे से अपनी क्रीज लाइन पे अच्छे से लगा लूँगी। और ये देखिए मैंने थोड़ा सा ये प्रोडक्ट लिया है, इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। और मैं अब अपनी आईलेट पे ग्रीन कलर से प्लेस कर रही हूँ, उसको ज़्यादा ब्लेंड नहीं करूँगी, बस उसको अच्छे से प्लेस कर लिया है। उसके बाद हल्का हल्का ब्लेंड किया है और फिर मैं इनर कॉर्नर पे ये गोल्डन कलर लगा रही हूँ, जिससे कि मेरी साड़ी की मैचिंग का कलर मुझे मिल जाए। और मैंने अपनी दोनों आइज़ पे इसी तरीके से आई शेडोज़ लगा लिए हैं और आप लोग देख ही सकते हो। अब मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी एक फ्लैट ब्रश की, सॉरी फ्लफी ब्रश के हेल्प से। और इसके बाद मैं जो भी एक्स्ट्रा लूज़ पाउडर था उसे अपने फेस से हटा दूँगी। और इसके बाद मैंने ये ए डी एस की पेंसिल ली है, इसे मैं अच्छे से अपनी water line in sorry upper water line पे और इनर वाटर लाइन पे लगा लूँगी, तो आप लोग देख ही सकते हो। और इसके बाद मैं एज अ आईलाइनर इसी काजल को यूज़ कर रही हूँ और आज मैं काफ़ी ज़्यादा मोटा मोटा आईलाइनर लगाऊंगी। और आप लोग काजल से भी इस तरीके से आईलाइनर लगा सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा आईलाइनर लगता है। और उसके बाद मैं लगा रही हूँ काजल। काजल आज मैंने काफ़ी ज़्यादा मोटा मोटा लगाया है क्योंकि करवाचौथ मेकअप लुक है और इसमें इतना मेकअप तो आप लोग कर ही सकते हो और काफ़ी ज़्यादा मेकअप उभर के आता है। और जो कलर मैंने अपने
आईलेट पे लगाया है, वही कलर मैं अपनी वाटर लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ, जिससे कि जो हमारा लुक है ना काफ़ी ज़्यादा डिसेंट सा लगे। तो अब आप लोग देख ही सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। उसके बाद मैंने ये एच आर की पैलेट से पिंक कलर पिक किया और इसे मैं एज अ ब्लशर अप्लाई कर रही हूँ। और इसमें पिगमेंटेशन इतनी ज़्यादा थी कि मैंने थोड़ा सा ही लिया था और काफ़ी ज़्यादा डार्क हो गया था। और इसके बाद मैं लगा रही हूँ हाइलाइटर। अब आप लोग हाइलाइटर की तो पिगमेंटेशन देख ही सकते हो, ये कितना ज़्यादा पिगमेंटेड है। और इसे मैंने थोड़ा सा ही यूज़ किया था, हमारे फेस पे कितनी अच्छी शाइन आ गई थी। और इसे मैं एक छोटे से ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। अब मैं अपनी इनर कॉर्नर को भी हाईलाइट करने के लिए हाइलाइटर लगा लूँगी। और उसके बाद मैं लगा रही हूँ अपनी आईब्रोज़ के नीचे, जिससे कि मेरी आईब्रोज़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी दिखें। और इसके बाद मैंने ये मस्कारा लिया और इसे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, मस्कारा लगाते टाइम थोड़ा ध्यान दें, जिससे कि वो हमारी स्किन पे ना लगे, फिर उसको हटाने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है इसलिए। और ये हुडा ब्यूटी का मैं रेड शेड ले रही हूँ, इसे मैं अच्छे से पहले शेप दे लूँगी अपने लिप्स को और फिर उसे कर लूँगी फिल। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से लिपस्टिक लगाएँ तो काफ़ी अच्छी लगती है। और ये है मेरा फाइनल लुक।
और फ्रेंड कैसा लगा आज का आपको मेरा ये लुक? अगर पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और फ्रेंड्स, फैमिली और रिलेटिव्स के साथ मेरे वीडियोस को शेयर कर देना और साइड में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे कि मेरे वीडियोस की आने वाली नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। और मेरे और भी वीडियोस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो प्लीज़ एक बार चेक ज़रूर कर लेना। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अब मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।